नमस्कार दोस्तों, ये पक्षी भले ही पैंग्विन की तरह दिखता हो, लेकिन ऐसा नहीं है, इसे ग्रेट ओक कहा जाता है। आप इन पक्षियों को केवल इमजज में देख सकते हैं क्योंकि ये अब एक्स्टिंक्ट हो चुके हैं। ग्रेट ओक एक फ्लाइट लेस सीबर्ड था जो नौथ अट्लांटिक महासागर में बसा हुआ था। अपसोस की बात है कि 189 साल पहले 1844 में इसी दिन ग्रेट ओक्ष की लास्ट नोन पै को वास्तव में मार दिया गया था। ग्रेट ओक के एक्स्टिंक्ट होने के लिए कई कारकों को जिम्मेदार ठहराया जा सकता है जिसमें उनके मीट, अंदे और पंखों के लिए मनुश्यों द्वारा अत्यदिक शिकार करना शामिल है। पक्षी के बड़े आकार और उनने में असमर्थता ने इसे शिकारियों के लिए आसान लक्ष बना दिया। अडिशनली, ग्रेट ओक के अंदे हाइली प्राइस थे और बड़ी संख्या में कलेक्ट किये गए थे, जिससे उनकी डिकलाइन में और योगदान हुआ।